स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic information में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक में आप अपना अकाउंट का KYC करवाने के लिए आप KYC form को कैसे भरेंगे। इसी चीज़ को मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप इस तरह का KYC form ले लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अप्लीकेंट नंबर वन के नीचे नेम पर आएंगे। आपका जो नाम अकाउंट में होगा उसी नाम को यहाँ पर आप सही से लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर C I F I D number पर आएंगे। यहाँ पर आप अपने पासबुक से देखकर C I F I D number को सही से लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अकाउंट रजिस्ट्रेशन नंबर पर आएंगे। यहाँ पर आप अपना अकाउंट नंबर यानी खाता संख्या पासबुक से देखकर सही से लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर सिग्नेचर वाले बॉक्स पर आएंगे। यहाँ पर जिसका ये अकाउंट है वो अपना यहाँ पर एक नंबर पर इंग्लिश से सिग्नेचर कर देंगे और दो नंबर पर हिंदी से सिग्नेचर कर देंगे। यहाँ पर आप हिंदी से सिग्नेचर कर देंगे दो नंबर पे। इसके बाद आप यहाँ पर रिसेंट फोटोग्राफ पर आएंगे। जिसका ये अकाउंट है वो यहाँ पर अपना पासपोर्ट साइज का फोटो लगा देंगे यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अप्लीकेंट टू और अप्लीकेंट थ्री में आपको कुछ नहीं भरना है। अगर आपका पोस्ट ऑफिस बैंक में जॉइंट अकाउंट है तो आप यहाँ पर सेकेंड और थर्ड अकाउंट होल्डर का नाम, C I F I D number, account number, sign और यहाँ पर फोटो लगा देंगे। अगर आपका जॉइंट अकाउंट नहीं है तो यहाँ पर आप कुछ नहीं भरेंगे। इसके बाद आप फॉर्म के नीचे आएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर KYC पर आएंगे। यहाँ पर आप अपने डिटेल्स को फिल कर देंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप नेम वाले ऑप्शन पर आएंगे। यहाँ पर आपका जो नाम है उसे यहाँ पर आप सारा कैपिटल लेटर में लिख देंगे इस तरह। इसके बाद आप यहाँ पर फ्लैट या हाउस नंबर पर आएंगे। अगर आपको अपना फ्लैट नंबर या हाउस नंबर पता है तो यहाँ पर आप लिख देंगे, अगर नहीं पता है तो इसे आप खाली रहने देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर रोड पर आएंगे। आपके घर के सामने या आसपास कौन सा रोड है उस रोड का यहाँ पर आप नाम लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर आएंगे। अगर आप विलेज में रहते हैं तो विलेज पर टिक करके आप अपने विलेज का नाम लिख देंगे। अगर आप टाउन में रहते हैं तो टाउन पर टिक करके अपने टाउन का नाम लिख देंगे। सिटी में रहते हैं तो सिटी पर टिक करके आप अपने सिटी का नाम लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर पिन कोड पे आएंगे। आप अपने एरिया का पिन कोड को यहाँ पर आप लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर मोबाइल नंबर पर आएंगे। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर को डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर आधार नंबर पर आएंगे। यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड से देख के आधार कार्ड का नंबर लिख देंगे।
इसके बाद आप यहाँ पर लोकेलिटी पर आएंगे, आप किस जगह में रहते हैं उस जगह का यहाँ पर आप नाम लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर लैंडमार्क पे आएंगे। लैंडमार्क का मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जो आपके घर या ऑफिस के नज़दीक है, जो लोगों में बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है, लगभग उस इलाके में रहने वाले सभी लोग उस चीज़ के बारे में जानते हैं, ऐसी ही चीज़ को लैंडमार्क कहते हैं। अगर आपके घर के सामने ऐसी कोई चीज़ है तो उस चीज़ के यहाँ पर आप नाम लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट पे आएंगे, यहाँ पर आप अपने डिस्ट्रिक्ट यानी जिला का नाम लिख देंगे। आप किस जिला में रहते हैं उस जिला का यहाँ पर आप नाम लिख देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर स्टेट पर आएंगे, यहाँ पर आप अपने स्टेट यानी राज्य का नाम लिख देंगे, आप किस राज्य में रहते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर ईमेल आईडी पर आएंगे, अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो यहाँ पर आप दे देंगे, नहीं है तो इसे आप खाली रहने देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर पैन नंबर पर आएंगे, अगर आपके पास पैन कार्ड है तो यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड का नंबर दे देंगे, नहीं है तो इसे आप खाली रहने देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर आएंगे, I do hereby submit photocopy of the following document. इसका मतलब मैं बता दूं, यहाँ पर आप अपना कोई भी डॉक्यूमेंट का फोटोकॉपी इस फॉर्म के साथ जमा दे देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आप आधार कार्ड लिख के यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डाल देंगे इस तरह से। इसके बाद इसी तरह से यहाँ भी आपके पास पैन कार्ड है तो पैन कार्ड लिख देंगे और पैन कार्ड का नंबर डाल देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर आएंगे फर्स्ट एप्लीकेंट, जिसका ये अकाउंट है वो यहाँ पर अपना साइन कर देंगे। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो यहाँ पर सेकंड एप्लीकेंट और थर्ड एप्लीकेंट का साइन जरूरी है, नहीं है तो इसे आप खाली रहने देंगे। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर ऑफिस यूज ओनली, इधर आपको कुछ नहीं भरना है, इधर ऑफिस वालों का काम है। फॉर्म को इस तरह से पूरा भरने के बाद आप इस फॉर्म के साथ आधार कार्ड का जेरोक्स और पैन कार्ड है तो पैन कार्ड का जेरोक्स इस फॉर्म के साथ जमा कर दे, आपका KYC कंप्लीट हो जाएगा। मैं आशा करता हूं कि मेरा यह video आपको पसंद आया हो। मेरा video पसंद आया हो तो मेरे video को लाइक, शेयर और मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए ताकि इसी तरह के video और बेसिक नॉलेज आपको आगे मिलते रहेंगे। धन्यवाद।